अगर आप भी इस समय यानी 2021 में एक नई Washing Machine लेना चाहते हैं लेकिन मार्केट में available different options, different brands, different technologies को लेकर कंफ्यूज्ड हैं, तो ये वीडियो स्पेशली आपके लिए है। वीडियो को आप एंड तक जरूर देखना। आज की जो वीडियो है ये बेसिकली एक washing machine buying guide video होने वाली है, जहां पर मैं आपको Washing Machine से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताऊंगा और इस वीडियो को पूरा एंड तक देखने के बाद आपको किसी और से जाकर पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि इस बजट में कौन सा Washing Machine लेना चाहिए। आप अपने लिए खुद ही best washing machine चूज कर पाएंगे। एंड अगर आप फर्स्ट टाइम बाय कर रहे हो और आपको Washing Machine के बारे में कुछ भी नहीं पता है तो भी आप इस वीडियो को जरूर देखना। मैंने सभी बेसिक्स पॉइंट्स को भी कवर किया है। इनकेस अगर आपको ये सारी चीजें पता है, आप डायरेक्टली मेरे रिकमेंडेड प्रोडक्ट्स को बाय करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में मैंने मेरे कुछ बेस्ट रिकमेंडेड Washing Machine की लिस्ट दी है, आप वहां पर जाकर बाय कर सकते हैं। चलिए वीडियो को यहां पर हम शुरू करते हैं। तो Washing Machine बाय करने का सबसे पहला स्टेप है सिलेक्ट योर मैक्सिमम बजट। जी हाँ दोस्तों, जब भी हम कोई नया प्रोडक्ट बाय करते हैं तो हम उससे पहले एक बजट डिसाइड करते हैं कि मुझे जो प्रोडक्ट लेना है वो इस प्राइस रेंज के अंदर लेना है। लेकिन मैं यहां पर आपको कह रहा हूं कि आप एक मैक्सिमम बजट डिसाइड कीजिए। सपोज अगर आपका बजट जो है पंद्रह हजार रुपए का है लेकिन आपको सत्रह हजार रुपए में उससे अच्छा प्रोडक्ट मिल रहा है, तो क्या आप सत्रह हजार रुपए तक का बजट जो है एक्सटेंड कर सकते हो? तो ये आपको पहले डिसाइड कर लेना है कि आप मैक्स टू मैक्स अगर आपको थोड़ा अच्छा प्रोडक्ट मिल जाए तो आप कितने तक जो है अपना बजट जो है वो बढ़ा सकते हो। इससे आपको आसानी होगी उसी पर्टिकुलर रेंज में एक अच्छा ऑप्शन ढूंढने के लिए। तो सबसे पहले आपको डिसाइड कर लेना है कि आपका मिनिमम और मैक्सिमम बजट कितना है। अब यहां पर अगर आपने बजट डिसाइड कर लिया है तो अब यहां पर हम रेडी हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप पर जाने के लिए। अगला स्टेप है Washing Machine टाइप। जी हाँ दोस्तों, मार्केट में इस समय आपको दो टाइप के Washing Machine देखने मिल जाते हैं। पहला है Semi-Automatic Washing Machine और दूसरा है फुली ऑटोमेटिक Washing Machine. सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर हम Semi-Automatic मशीन्स की। तो इस टाइप के जो Washing Machine है वो कुछ इस प्रकार देखने मिलते हैं और जितने भी ब्रांड्स के आपको Semi-Automatic मशीन्स मिलते हैं वो सब देखने में ऐसे ही होते हैं। यहाँ पर आपको दो अलग अलग कंपार्टमेंट मिलते हैं, पहला होता है ड्रायर और दूसरा होता है वॉशर। यानी ड्रायर और वॉशर यहाँ पर आपको दोनों ही अलग अलग देखने मिलते हैं। यहाँ पर आपको इनकी प्राइसिंग सात हजार रुपए से लेकर सोलह सत्रह हजार रुपए तक देखने मिल जाती है और इसी वजह से इंडिया में जितने भी Washing Machine सेल होते हैं उसमें सबसे ज्यादा नंबर जो है वो Semi-Automatic मशीन्स का होता है, because ये काफी सस्ते होते हैं, काफी बजट फ्रेंडली होते हैं। वेल, यहाँ पर हम बात करते हैं कि इस टाइप की Washing Machine बाय करने में क्या कुछ बेनिफिट है। तो यहाँ पर सबसे पहली बात, ये काफी ज्यादा बजट फ्रेंडली है, काफी कम प्राइस में आपको इस टाइप के Washing Machine देखने मिल जाते हैं। इसी के साथ Semi-Automatic मशीन्स में आपको इलेक्ट्रिसिटी रिक्वायरमेंट और वाटर रिक्वायरमेंट काफी कम लगती है। साथ ही साथ अगर आपके घर पे प्रॉपर वाटर सप्लाई नहीं है तो भी यहां पर आपको कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, because यहां पर आपको वाटर जो है वो मैनुअली पुट करना पड़ता है बकेट के थ्रू। तो यहाँ पर कोई प्रॉपर वाटर कनेक्शन की रिक्वायरमेंट नहीं है। इसी के साथ यहाँ पर आपको कोई ज़्यादा ऑप्शंस नहीं मिलते हैं और यहाँ पर जो पूरा यूजर इंटरफेस है वो काफ़ी ज़्यादा सिंपल होता है। कुछ ही आपको बटन्स और ऑप्शंस मिलते हैं जो कि पूरे प्रोसेस को काफ़ी ज़्यादा सिंपल बनाते हैं। तो ये कुछ बेनिफिट्स यहाँ पर आपको Semi-Automatic में मिलते हैं। इसी के साथ जैसे आप सभी को पता है, अगर कोई प्रोडक्ट में आपको कुछ प्रोज मिलते हैं तो कॉन्स भी जरूर मिलते हैं, बिकॉज कोई भी प्रोडक्ट जो है वो परफेक्ट नहीं होता है। तो Semi-Automatic मशीन्स के कॉन्स की बात करी जाए तो सबसे पहली बात ये कि यहाँ पर आपको मैनुअल टास्क करना पड़ता है। जैसे इसका नाम है Semi-Automatic, तो यहाँ पर आपको कुछ मैनुअल टास्क जरूर करना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पर अगर कपड़े आपके वॉश हो गए तो आपको खुद मैनुअली कपड़े निकाल कर उसको रिंस करके आपको वॉशर ड्रायर में डालना होगा। उसके बाद ड्रायर भी जो है वो काफ़ी ज़्यादा टाइम लेता है कपड़े सुखाने के लिए और यहाँ पर लगभग सेवेंटी परसेंट तक कपड़े जो है वो सूख जाते हैं। उसके बाद आपको अलग से कपड़े थोड़े बहुत सुखाने पड़ जाते हैं। यहाँ पर आपको डिटर्जेंट और वाटर जो है वो खुद पुट करना पड़ता है। और इसी के साथ इस टाइप के जो Washing Machine है वो थोड़ी सी आवाज़ भी करते हैं और कभी-कभी लोड बढ़ने पर या फिर थोड़ी मशीन जब पुरानी हो जाती है तो मशीन जो है वो काफ़ी ज़्यादा शेक करती है। तो ये कुछ यहाँ पर आपको कॉन्स देखने मिलते हैं Semi-Automatic मशीन्स में। इसी के साथ यहाँ पर आपको जो ऑप्शंस है वो थोड़े कम देखने मिलते हैं। लेकिन इसके बावजूद भी अगर आपका बजट जो है वो सात आठ हज़ार से लेकर पंद्रह हज़ार रुपये तक का है तो डेफिनेटली आप इस टाइप की Washing Machine कंसिडर कर सकते हैं। बात करते हैं यहाँ पर हमारे सेकेंड टाइप की, जो कि है fully automatic washing machine. Market में आपको फुली ऑटोमेटिक कैटेगरी में दो ऑप्शन देखने मिलेंगे, टॉप लोडिंग और फ्रंट लोडिंग। सबसे पहले बात करते हैं front loading fully automatic washing machine की। तो यहाँ पर इस टाइप के जो मशीन है वो कुछ इस प्रकार देखने मिलते हैं। सभी ब्रांड के front loading sorry top loading machine जो है वो आपको ऐसे ही देखने मिलेंगे, कलर और थोड़ा बहुत डिजाइन का आपको चेंज देखने मिलेगा। वेल, यहाँ पर बात करते हैं इसके प्रोज एंड कॉन्स की। तो यहाँ पर आ, सबसे पहले बेनिफिट्स की बात करी जाए तो यहाँ पर आपको वॉशिंग क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिलती है। यहाँ पर जो ड्रायर है और जो वॉशर है वो एक ही यूनिट में है, आपको कोई अलग यूनिट नहीं मिलता है। फुली ऑटोमेटिक है तो कोई भी मैनुअल टास्क करने की जरूरत नहीं है, आप बस कपड़े डालिए, डिटर्जेंट यहाँ पर आप ऑलरेडी इंसर्ट कर देंगे, उसके बाद आपको कपड़े धोकर और सुखाकर मिल जाते हैं। तो ये इसका बेनिफिट है। इसी के साथ यहाँ पर अगर बात करें जाए ऑप्शंस की तो उसमें आपको काफ़ी ज़्यादा ऑप्शंस मिलते हैं। तो सपोज अगर आपको बेडशीट धोनी है जहाँ पर हमें हैवी वॉशिंग की जरूरत पड़ती है तो आपको उसका एक डेडिकेटेड मोड मिल जाएगा। ऐसे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्लोथ्स के आपको ऑप्शन मिलते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा कन्वीनियंट होते हैं और काफ़ी अच्छी वॉशिंग क्वालिटी आपको देते हैं। तो ये बेनिफिट है यहाँ पर fully automatic washing machine buy करने का। इसी के साथ यहाँ पर जो नॉइज़ है वो उतनी नहीं आती है जितना हमें Semi-Automatic में देखने मिलती है, और यहाँ पर ये जो मशीन है वो ज़्यादा शेक भी नहीं होती है। इसमें आपको चाइल्ड लॉक फीचर भी जो है मिल जाता है। तो फीचर वाइज Washing Machine काफ़ी अच्छा है और यहाँ पर आपको वॉशिंग क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी मिलती है। बात करते हैं यहाँ पर हम कॉन्स की। जैसे कि मैंने बताया हर एक प्रोडक्ट में कुछ प्रोज एंड कॉन्स जरूर होते हैं। तो यहाँ पर जो सबसे पहला कॉन है वो ये है कि यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी रिक्वायरमेंट इसकी ज़्यादा है as compare to Semi automatic washing machine. इसी के साथ इस टाइप की मशीन्स की जो वाटर रिक्वायरमेंट है वो भी ज़्यादा होती है और इसी के साथ इस टाइप के मशीन्स यानी कि जितने भी फुली ऑटोमेटिक मशीन्स होते हैं इनके लिए आपको एक प्रॉपर वाटर सप्लाई की रिक्वायरमेंट होती है। तो अगर आपके घर पे प्रॉपर वाटर सप्लाई नहीं है, पानी वगैरह प्रॉपरली नहीं आता है, देन उस केस में यहाँ पर प्रॉब्लम हो सकता है, बिकॉज यहाँ पर आप Semi-Automatic Machine की तरह एक साथ बाल्टी से या फिर बकेट से वाटर डाल के वॉशिंग नहीं कर सकते हो। यहाँ पर जो वाटर सप्लाई है वो रिक्वायर्ड है। तो अगर आपके घर पे पानी का प्रॉब्लम है तो उस केस में आपको इसे वाटर टैंक से कनेक्ट करना होगा, बिकॉज यहाँ पर आपको एक कंटिन्यूस वाटर सप्लाई की रिक्वायरमेंट होती है। इसी के साथ जैसे कि मैंने कहा इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन भी इसका ज़्यादा है। तो ये दो कॉन्स आपको देखने मिलते हैं। बाकी अगर देखा जाए तो वॉशिंग क्वालिटी वगैरह काफ़ी अच्छी मिलती है। और प्राइसिंग की बात करी जाए तो जो front sorry top loading washing machines हैं वो आपको चौदह हज़ार रुपये से लेकर पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास देखने मिल जाते हैं अलग अलग कैपेसिटी के साथ। चलिए अब यहाँ पर हम बात करते हैं fully automatic front loading washing machine की। तो इस टाइप के जो Washing Machine है वो आपको कुछ इस प्रकार से देखने मिल जाते हैं। बात करते हैं कि यहाँ पर आपको बेनिफिट क्या क्या मिलता है। इनकी जो प्राइसिंग है ये आपको बाईस तेईस हज़ार रुपये से शुरू होते देखने मिल जाएगी और ये लाखों तक जाती है इनकी प्राइसिंग। यहाँ पर ये कुछ इस प्रकार के आपको देखने मिलते हैं। बेनिफिट्स की बात करी जाए तो यहाँ पर आपको टम्बल वॉशिंग इफेक्ट मिलता है। यहाँ पर जो ड्रम होता है जिसमें कपड़े वॉश होते हैं वो हॉरिजॉन्टली अलाइन किया गया है और इस वजह से जब ये मूव होता है तो आपके जो कपड़े हैं ऊपर से नीचे से पटके जाते हैं, तो आपको एक धोबी पछाड़ वाला इफेक्ट मिलता है जिसको हम कहते हैं टम्बल इफेक्ट। इसकी जो वॉशिंग क्वालिटी है वो बाकी दोनों ही मशीन से काफ़ी ज़्यादा सुपीरियर है। तो यहाँ पर आपको वॉशिंग क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिलती है। इसी के साथ इसमें आपको वाटर रिक्वायरमेंट काफ़ी ज़्यादा कम लगती है, काफ़ी कम वाटर यहाँ पर लगता है और इसकी इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन भी काफ़ी कम है as compare to top loading washing machine. इसी के साथ यहाँ पर आपको कुछ ज़्यादा ऑप्शंस मिलते हैं और भी आपको ऑप्शंस मिलते हैं जिसमें आप जो है अपने कपड़े वॉश कर सकते हो, अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस मिल जाएंगे। और यहाँ पर ज़्यादातर जो फ्रंट लोडिंग Washing Machine है उसमें आपको हीटर भी मिल जाता है। तो अगर आप गर्म पानी के साथ कपड़े वॉश करना चाहते हो और या फिर एक फिक्स टेम्परेचर में कपड़े वॉश करना चाहते हो तो वो ऑप्शन भी यहाँ पर आपको मिल जाता है। तो ये कुछ बेनिफिट्स यहाँ पर आपको फ्रंट लोडिंग में मिलते हैं। इसी के साथ यहाँ पर अगर बात करी जाए कॉन्स की, तो कौन यहाँ पर ज़्यादा कुछ नहीं है, बस ये थोड़े से महंगे होते हैं जैसे कि मैंने बताया। बाकी ऐसा कोई कॉन नहीं देखने मिलता है। और यहाँ पर आपको जो नॉइज़ है वो काफ़ी कम देखने मिलता है और ज़्यादा ये वाइब्रेट भी नहीं होते हैं। तो ये है तीन टाइप के Washing Machine जो कि आपको इस समय मार्केट में देखने मिल रहे हैं। मेरे हिसाब से सभी Washing Machine अच्छे हैं। यहाँ पर जो फैक्टर मैटर करता है वो है आपका बजट और आपकी रिक्वायरमेंट। अब आपने पहले ही आपका मैक्सिमम बजट डिसाइड कर लिया है तो आपके बजट में जो भी Washing Machine आता है आप उस टाइप को सिलेक्ट कर लीजिए। बढ़ते हैं यहाँ पर हमारे अगले स्टेप की तरफ जो कि है Washing Machine कैपेसिटी। जी हाँ दोस्तों, अगर आप Washing Machine बाय करने जा रहे हैं तो आपको ये पूछा जाएगा या फिर आपको ये ऑप्शन मिलेंगे कि आपको कितने केजी का Washing Machine बाय करना है। यानी कि Washing Machine में जो आपको ड्रम मिलता है वो कितने केजी तक के कपड़े को एक टाइम में वॉश कर सकता है। तो इसे बोला जाता है Washing Machine की कैपेसिटी।
अब कितने कैपेसिटी यानी कितने केजी का Washing Machine लेना है ये बहुत से डिफरेंट डिफरेंट फैक्टर पर डिपेंड करता है। सबसे पहला और मेजर फैक्टर है कि आपके फैमिली में कितने मेंबर्स हैं, और अगर मेंबर्स हैं तो आप दिन में कितने कपड़े धोते हो, उसका एक एवरेज कितना होता है, कितने किलो कपड़े आप धोते हो। तो ये कुछ फैक्टर्स मैटर करते हैं। यहाँ पर आप हेल्प के तौर पर इस चार्ट को कंसिडर कर सकते हैं। इस चार्ट के अकॉर्डिंग आप चेक कर लीजिए, जो भी आपके रिक्वायरमेंट में फिट हो आप उस केजी का Washing Machine बाय कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आपके फैमिली में 2 से 3 मेंबर्स हैं और आप नॉर्मली ज़्यादा कपड़े नहीं वॉश करते हो, देन उस केस में आप 6 केजी का Washing Machine बाय कर सकते हो। सेफ्टी के लिए आप 6.5 कर सकते हो। अगर कुछ एक्स्ट्रा बेडशीट वगैरह आपको धोनी हो गई तो यहाँ पर आप 6.5 का बाय कर सकते हो। अगर फैमिली बड़ी है तो आपके कपड़े भी ज़्यादा होंगे, इसलिए फिर आपको अगर 4-5 मेंबर्स हैं तो 8 या फिर 9 केजी का Washing Machine आपको बाय करना चाहिए। तो आप इस चार्ट को कंसिडर करके इजीली डिसाइड कर सकते हो। एक बात यहाँ पर ध्यान रखना, आपकी जो रिक्वायरमेंट है आप उतने केजी का Washing Machine बाय कीजिए। अगर आप की रिक्वायरमेंट्स अगर आप कम केजी का बाय करते हैं, सपोज आपकी फैमिली में 4 से 5 मेंबर हैं और आप जो है 6 या फिर 6.5 केजी का Washing Machine लेते हैं, तो उस केस में प्रॉब्लम ये होगी कि आपको Washing Machine ओवरलोड करना पड़ेगा और ओवरलोड करना बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं है। इससे आपका जो ड्रम है उसकी पोजीशन खराब हो सकती है और ड्रम में प्रॉब्लम आ सकती है, तो ओवरलोडिंग की प्रॉब्लम हो जाएगी। और यहाँ पर इसी के साथ ये भी हो सकता है कि आपको जो है कपड़े 2 साइकिल में धोने पड़े। अब 2 बार अगर आप Washing Machine यूज़ करोगे तो पहले तो टाइम भी लगेगा और जो इलेक्ट्रिसिटी है वो भी आपकी ज़्यादा लगेगी। इसलिए रिकमेंडेड है कि आप का जो रिक्वायरमेंट है उसे थोड़ा बहुत आप आगे पीछे कर सकते हैं, लेकिन काफ़ी कम नहीं लेना है। सपोज आपकी रिक्वायरमेंट 3 लोग हो और 3 लोगों के हिसाब से आप जो है 6.5 7 तक ले सकते हो और ज़रूरत से ज़्यादा भी नहीं लेना है। सपोज 3 के लिए अगर आप 10-11 केजी का ले रहे हो तो कोई पॉइंट नहीं बनता है। तो एक सही कैपेसिटी का Washing Machine बाय करना बहुत ज़रूरी है। आप इस चार्ट को कंसिडर कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर हमने बजट, टाइप और कैपेसिटी डिसाइड कर ली है। अब जो अगला पॉइंट है वो कुछ लोगों के लिए बहुत ही छोटा पॉइंट हो सकता है, लेकिन अगर इसकी प्रॉब्लम आ गई तो ये बहुत बड़ा इश्यू बन सकता है, और ये है स्पेस का। जी हाँ, अगर आप Washing Machine बाय कर रहे हो और आपके आपको लग रहा है ऐसा कि मेरे पास काफ़ी कम स्पेस है, तो आप एक बार वेरीफाई कर लीजिए Washing Machine के डायमेंशन से। आपको जो Washing Machine के डायमेंशन है वो ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों ही प्लेटफॉर्म पर मिल जाएंगे। अगर आप अमेजॉन फ्लिपकार्ट पर बाय कर रहे हो तो इमेजेस को आप स्क्रॉल कीजिएगा, लास्ट में आपको जो है Washing Machine का प्रॉपर डायमेंशन मिल जाएगा। तो आप ये डेफिनेटली चेक कर लीजिएगा कि आपके पास प्रॉपर स्पेस है या फिर नहीं। तो जितना भी Washing Machine का डायमेंशन है उससे थोड़ा एक्स्ट्रा स्पेस ही कंसिडर करना, बिकॉज थोड़ी स्पेस बगल में होनी भी चाहिए। और अगर आप फुली ऑटोमेटिक बाय कर रहे हो तो उसके लिए आपको वाटर सप्लाई के पाइप के लिए भी थोड़ी जगह होनी चाहिए। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बिकॉज अगर आपके पास स्पेस अवेलेबल है देन कोई इशू नहीं होने वाला है, लेकिन अगर आपने गलती से भी थोड़े बड़ी साइज ले ली तो प्रॉब्लम हो जाएगी, फिर आपको कहीं और उसे मतलब लगाना पड़ेगा। तो इसलिए मैं बोल रहा था ये इंपॉर्टेंट है। वेल, अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि कौन से ब्रांड का Washing Machine लेना चाहिए। देखिए, जो भी ब्रांड मैं आपको आगे बताने वाला हूँ ये सभी ब्रांड्स एक अच्छे ऑप्शन निकल कर आते हैं, तो ये मैटर नहीं करता आप किस ब्रांड के लो, बस ये यहाँ पर ध्यान रखना कि जो भी ब्रांड आप चूज करो उसकी सर्विस आपके लोकेशन पर अच्छी हो। लेकिन जितने भी ब्रांड्स मैं आपको आगे बताने वाला हूँ ये सभी ब्रांड्स वेल कनेक्टेड सिटीज में आपको काफ़ी अच्छी सर्विस देते हैं। तो ब्रांड्स कौन से आपको कंसिडर करने चाहिए? LG, Samsung, IFB, Bosch. Bosch के जो फ्रंट लोडिंग Washing Machine है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं। Panasonic के आप कंसिडर कर सकते हो, ओनिडा के आपको Washing Machine मिल जाएंगे, काफ़ी बजट फ्रेंडली होते हैं। Whirlpool के आप कंसिडर कर सकते हो। तो ये कुछ ब्रांड्स हैं जो कि काफ़ी अच्छे Washing Machine आपको देते हैं, इनकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी होती है। इसी के साथ यहाँ पर आपको और एक बात ध्यान रखनी है कि बहुत से ब्रांड्स जो हैं वो आपको पूरे प्रोडक्ट पर दो साल की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी देते हैं और जो मोटर होता है उसके ऊपर आपको दस साल की वारंटी देते हैं। तो ट्राई कीजिए आप ऐसे Washing Machine चूज करने का जिसमें आपको 10 साल की मोटर वारंटी मिले और एटलीस्ट 2 साल की आपको पूरे प्रोडक्ट पर कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी देखने मिले। इसी के साथ अगर आप रूरल एरिया में रहते हो, वेल कनेक्टेड सिटीज नहीं है, तो एक बार जिस भी ब्रांड की आप Washing Machine बाय करने की सोच रहे हो, जो भी आपने डिसाइड किया है, उस ब्रांड के कस्टमर केयर पे कॉल कर लीजिए और उनको कहिए कि मुझे इस लोकेशन पर सर्विस चाहिए, क्या अवेलेबल है या फिर नहीं और कितने दिन में सर्विस अवेलेबल होगी। तो इससे आपको पता चल जाएगा कि क्या वो ब्रांड आपके लोकेशन पर सर्विस प्रोवाइड कराता है और कराता है तो कितने टाइम में आपको सर्विस मिलेगी। तो यहाँ पर आप ब्रांड्स को लेकर जितनी भी कंफ्यूजन थी आई होप वो अब यहाँ पर दूर हो चुकी होगी। इसी के साथ अगर आप फिर भी नहीं डिसाइड कर पा रहे हो तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरे कुछ बेस्ट रिकमेंडेड Washing Machine की लिस्ट मिल जाएगी, हर एक कैटेगरी में आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। बाकी ये वीडियो अभी तक अगर आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। वेल, अब यहाँ पर हम बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स की जो कि आपको यहाँ पर कंसिडर करने चाहिए। देखिए, यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर आप फुली ऑटोमेटिक Washing Machine ले रहे हैं तो आप ये चेक कर लीजिए कि क्या उसमें हमें इन्वर्टर मोटर देखने मिल रहा है, इन्वर्टर टेक्नोलॉजी वाला मोटर देखने मिल रहा है या फिर नहीं। बिकॉज अगर इन्वर्टर टेक्नोलॉजी वाला मोटर होगा तो वहां पर हमें वाइब्रेशन कम देखने मिलेगी, नॉइस कम देखने मिलेगी और इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन भी वहां पर कम होता है। तो ट्राई कीजिए हमें जो है इन्वर्टर टेक्नोलॉजी देखने मिले। इसी के साथ आपको और एक बात ध्यान रखना है कि जो Washing Machine का ड्रम है वो कौन से मटेरियल का बनाया गया है। अगर आप Semi-Automatic ले रहे हैं तो उसमें आपको मेजॉरिटी ऑफ Washing Machine में प्लास्टिक का ही टब देखने मिलता है, तो आप उसमें प्लास्टिक कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन अगर आप फुली ऑटोमेटिक बाय कर रहे हैं, चाहे वो फ्रंट लोड हो या फिर टॉप लोड हो, तो आप प्रेफर कीजिए कि आपको उस Washing Machine में स्टेनलेस स्टील का ड्रम देखने मिले, बिकॉज स्टेनलेस स्टील जो है वो काफ़ी लॉन्ग टर्म तक रहता है और उसमें जो रस्ट है वो भी नहीं लगती है और उसकी जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी होती है। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी है। और इसी के साथ सपोज अगर आपका बजट कम है और आप एक ऐसी Washing Machine लेना चाहते हैं जिसमें आपको हीटर का सपोर्ट मिले ताकि आप गर्म पानी के साथ भी कपड़े को वॉश कर पाएं, देन उस केस में आप Panasonic के कुछ नए Washing Machine को कंसिडर कर सकते हो। यहाँ पर आपको इनके जो Front top loading washing machine है, फ्रंट लोडिंग नहीं, टॉप लोडिंग जो Washing Machine है उनमें भी आपको हीटर का सपोर्ट मिल जाता है, तो काफ़ी कम प्राइस में मिल जाते हैं। I think बीस हज़ार रुपये से कम उनकी प्राइसिंग है। इनकी भी लिंक्स मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसी के साथ और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो है आरपीएम यानी रेवोल्यूशन पर मिनट। देखिए, अगर आप Washing Machine ले रहे हैं, स्पेशली मैं बात कर रहा हूँ फुली ऑटोमेटिक की, तो यहाँ पर जितना आरपीएम ज़्यादा होगा उतने जल्दी ही आपके कपड़े ड्राई होने वाले हैं। तो अगर आप किसी दो Washing Machine या फिर तीन Washing Machine को लेकर कंफ्यूज हैं, अगर वो तीनों ही ऑलमोस्ट सेम निकल कर आते हैं, तो उस केस में आरपीएम आपके लिए एक डिसाइडिंग फैक्टर हो सकता है। तो उनमें से जिसमें आपको ज़्यादा आरपीएम मिले उसको आप बाय कर सकते हैं, because वो आपको ज़्यादा जल्दी कपड़े ड्राई कर कर देने वाला है। यहाँ पर जो फ्रंट लोडिंग मशीन्स होते हैं वहाँ पर आपको आरपीएम हज़ार का मिलता है, तो इसलिए वहाँ पर जो कपड़े हैं वो काफ़ी जल्दी ड्राई हो जाते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स हैं जो कि आपको एक Washing Machine बाय करते वक्त ध्यान में रखने चाहिए। इसी के साथ मुझे और कोई पॉइंट लगता है इंपॉर्टेंट है तो वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में नोट के तौर पे दे दूंगा, आप उसे भी कंसिडर कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल रहा होगा। अब मुझे लगता है कि अब यहाँ पर आप रेडी हो एक बेहतरीन Washing Machine बाय करने के लिए। और एक बात बताना चाहूँगा, कुछ Washing Machine हैं वो कि जो कि आपको लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के साथ देखने मिलते हैं, वाईफाई, अलेक्सा का सपोर्ट, गूगल असिस्टेंट का सपोर्ट, तो वो काफ़ी अच्छी बात है, लेकिन वो आपकी प्राइमरी रिक्वायरमेंट नहीं होनी चाहिए, उसको आप सेकेंडरी मान के चलो। पहले ये चेक चेक करो कि इसमें आरपीएम कितना मिल रहा है, वॉशिंग क्वालिटी कैसी है, मशीन की क्वालिटी कैसी है, वारंटी कैसी मिल रही है, ये सारी चीज़ों पर आप ज़्यादा ध्यान दीजिए, because आपको कपड़े धोने हैं, स्मार्ट फीचर्स तो बाद में आएंगे, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल रहा होगा। मेरे रिकमेंडेड Washing Machine आप नीचे चेकआउट कर सकते हैं। एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेश्चन है, कमेंट कर सकते हैं या फिर बात कर सकते हैं मुझसे Instagram पर। Instagram की भी आईडी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आज के लिए इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।